एक्सप्लोर करने वाला हूँ वो टॉपिक जो इंडस्ट्री में काफ़ी बात की जा रही है इसके बारे में। वो है एक साइड गिग साइड बिजनेस बोलो साइड गिग बोलो साइड हासिल बोलो, काफ़ी नाम है इसके। पर रादर देन ये पूछना कि हम कैसे ये कर रहे हैं और ये कैसे हो रहा है, मैं मैं अभी इस वीडियो के दौरान बोलने वाला हूँ ये कैसे हो रहा है और क्यों हो रहा है रादर सिर्फ कैसे नहीं, मैं क्यों भी देख रहा हूँ। तो नंबर एक रीज़न है कि जब कोई बॉस जो हमें बहुत ट्रस्ट करता है, वो हमें पूछता है कि आओ मेरी बिज़नेस में मेरी मदद करो, तो वो एक नंबर वन रीज़न है हम साइड हसल क्यों पिकअप करते हैं। तो साइड हसल क्या होता है कि एक छोटा सा साइड काम कर ले लिया, उठा लिया, उनके लिए जो हमारे पहले बॉस थे या अभी बॉस है और उनको थोड़ी मदद की ज़रूरत है और हमारे स्किल्स की खास ज़रूरत है। दूसरा रीज़न ये है कि अगर हमारा कोई बहुत पास का दोस्त या हमारे जो स्पाउस है वो बिज़नेस में जाते हैं और उनका बिज़नेस सेटअप करने में और चलाने में उन्हें हमारी मदद चाहिए। इसका फ़ायदा ये होता है कि एक एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम आ जाता है घर में, और अगर नहीं मदद करोगे अपने स्पाउस की तो हो सकता है बाहर बेडरूम के बाहर सोना पड़े। शायद इतना एक्सट्रीम नहीं, पर फिर भी काफ़ी लोग इसलिए हेल्प करते हैं क्योंकि आखिर वो तुम्हारी लाइफ पार्टनर है और तुम्हें हेल्प करना बनता है। एक और रीज़न ये है कि मेरे जो स्किल्स हैं, मेरे पास इतनी सारे, इतने सारे नए स्किल्स मुझे पिकअप करना है इंडस्ट्री में। अगर पावर बी आई है तो मुझे स्नोफ्लेक का स्किल सेट उठाना है या कोई और उठाना है, तो एक सेरेब्रल चैलेंज, जैसे दिमाग की बत्ती जलाए जैसे एक चैलेंज होता है, तो हमें वो पिकअप करना है, इसलिए हम एक साइड हसल पिकअप करते हैं। एक और रीज़न ये है कि मैं बहुत हाइपर एक्टिव हूँ, मैं मेरे पास बहुत एनर्जी है। हफ्ते भर का काम, कमर तोड़ काम करने के बाद भी मेरे पास इतना एनर्जी है कि मैं वही काम किसी और साइड गिग में लगा सकता हूँ और मेरे पास उतनी एनर्जी है। तो वो एक और रीज़न है जिस जिन लोग जो लोग हाइपर एक्टिव बाय नेचर होते हैं उनके लिए एक साइड हसल ज़रूरी है, क्योंकि उनका मेंटल टाइम खाली नहीं रह सकता है। आखिर आप कितने देर नेटफ्लिक्स या अमेज़ॉन प्राइम देखोगे? उनको तो रेस्टोरेंट में खाना या अमेज़ॉन प्राइम पे ब्राउज़ करना पसंद नहीं है, उन्हें तो बस काम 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 और काम। एक और रीज़न ये है कि जो एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम होता है हमारे लिए, इंडिया में खासकर और एशियन कंट्रीज़ में खासकर, एक एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम बहुत वेलकम है और कुछ कंपनीज इनकरेज करते हैं जैसे स्विगी और टेक महिंद्रा। इससे कंपनी का माइंडसेट पता चलता है, कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को कैसे ट्रीट करता है, कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को कितना ट्रस्ट करता है। और जब एक पर्सन कमिट करता है कि वो काम कर रहा है तो ऑब्वियसली वो चाहे एक घंटे में करे या तीन घंटे में करे या आठ घंटे में करे, काम तो वो करके दिखाएगा। प्रोडक्टिविटी का जहाँ तक सवाल है वो ऊपर नीचे तो जाता रहता है, पर कोई ऐसा स्लैक जानबूझ के नहीं करता है। अगर बिल्कुल खड़ूस बॉस हो या खड़ूस सिस्टम्स है और मुझे अपनी स्किल्स अप्लाई करने के लिए मौका नहीं मिल रहा है तो वो रीजंस बिल्कुल हट के है और अलग है। पर रेगुलर सर्कमस्टांसेस में हर एम्प्लॉय जो अपना कमिटमेंट है वो पूरा करता है। उसको रिसोर्सेज कंप्यूटर्स टाइम अच्छी तरह दिया जाए, अच्छी से बात किया जाए तो बिल्कुल करेगा। पर अगर नहीं तो वो कंपनी का माइंडसेट और एम्प्लॉय एंगेजमेंट प्रैक्टिसेस जो है एम्प्लॉयज़ को एंगेज करे रखने का, उस पर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आता है। Thank you.